फाइनली काईब फाशन का सबसे बड़ा सेल स्टार्ट हो चुका है, लिटरली मिंतरा का सेल का नाम है बीग फैसन फेसिवल जो के मिंतरा पे चल रहा है भाई, स्मीकर्स पे ऐसे ऐसे डील्स आ रहे हैं ना कि लिटरली मेरा मन, मेरा दिल, सब कुछ मैथमेटिक्स के तरह जो to 90% यहां पर offer मिल रहा है सारी चीजे जो भी पहले देखने लाइक थी हमने पिछले वाली वीडियो में आपके लिए कवर कर दिया इस वीडियो में आपको सारे ही प्रीमियम स्नीकर्स पर बेस्ट दिखाऊंगा कौन से जूते आपको लेने हैं कौन से नहीं लेने हैं और सब से पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं भाई न्यू बाइलेंस के सिंगल एक जूते से इतर इनके जितने भी जूते थे ना उनमें कोई भी बेस्ट दील मुझे दिखी नहीं सारे महंगे भी रहे थे इस पटिकोनर मॉडल का यहां पर नाम तो नहीं में लेकिन हमने इसे चानल प देखने को मिल जाएंगी और बड़ा सा प्रिंटेड एंड का लोगो मिल जाएगा जब हमने जूते को ट्राइ किया है ना हमारी भी पहले एक्सपेकेशन इतनी सिंपल थी कैसा होगा सिंपल सा है लिकिन न्यू बालेंस की जो क्राफ्टमेंशिप है वह आपको इसमें वीडियो पहुंचाई जा सके और आप जल्दी से वो डीस ग्रैब कर सको कि अभी हम सूट कर रहें ठीक बारा बच के चौटिस मिनट पर और सुवह आपको यह वीडियो हमें देनी है यह है ना की तरह बनाए गए है सारे साइज यहां पर एवलेबल है यह सबसे वड़ी ब होने का भी लफला नहीं है पूरी बोड़ी आपको सिंथेटिक या नाइलॉन टाक के मटीरियल का बना हुआ है यह वाइट स्नीकर है अगर आपको नाइकी से सुरुवात करनी है तो दूसरा जूता दिखने वाले इक्जाक्ट इसका मिट आप वर्जन है अगर आपको मिट अपसंद है अब डेफिनेटली इसको कंसीडर कर सकते हो दोनों ही शूस में आपको कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे वह पूरा वाइट था यह रैक एंड वाइट है जोकि मोर यूसेबल है जल्दी गंदा नहीं होगा इसके लिए भी जा सकते हो क्योंकि सप्राइज सब्सक्राइब जल्दी निकलने वाले हैं जब आपका लिए वीडियो देख रहे हो यह अर्ली एक्सेस वाले लोगों के लिए है और शॉपिंग होगी वो कल से होगी बट डफिनेटली भाइट समस्ट मस्ट हाव स्नीकर थी हजार के अंदर में हाई टॉप नाइकी का स्नी स्नीकर है अब सच बता हूँ यह स्नीकर हमेशा सही इतने प्राइज में मिलते आया है कोई स्पेसल यहां पर डील नहीं है लेकिन हाँ इट सब्सक्राइब स्नीकर अगर आपको नाइकी के स्नीकर से सुलवात करनी है और एक सिंपल सिलवेट चाते हो तो नेक जो हम जूता देख रहे हैं वो है इसका एक और अधर कलर जहां पर इसका नाम है को पूरी बॉड़ी वाइट टिलर की है ब्लैक अब श्यूस देखने हो मिल जाएगा रिसाइक में यूस हुआ है पूरी अपर बॉड़ी आपको इसमें सिंथेटिक माटीरियल की देखने हो मिली रवर ग दंग जो है वो नाइलॉन पाड़े आपको मिलता है यह जूत हमने और डी रिव्यू किया हुआ है तो हमें सारी चीज़े पता है यह एक बास्केट बॉल स्नीकर नाम है नाकी एरमेक्स अलफा ट्रेनर फाइट सर ट्रेनिंग शू लेकिन डेफिनिटली नाकी के सारे स्नीक की बात करें डेफिनेटली काफी एंट्राक्टिव एंट्राक्टी लगता है जूता पूरी इसका निटेट टैप की देखने को मिल जाएगी साइड साइड में आपको जो शूस मिलता है वो प्रिंटेड है बैक में आपको पूरा बड़ा सा एयर कंपार्टमेंट सोल देख यह है नाइकी SB LEU और इसे भी हमने चैनल पर रिव्यू किया हुआ है मारपी इसकी 6450 रुपए हमने जब खरदा था चार पांसी रुपए के आसपास में अभी इस पे 55% का आफ मिल रहा है और इस पर्टिकुलर कलर को अगर आप खर दोगे ना जहां पे है राइट ब्लैक थोड़ा सा ब्लू यह आपको 2922 मिल जाएगा क्योंकि अदर जो इसके कलर से ना वो थोड़े से एक्स्पेंसिव हैं सिर्फ यह वाला कलर ऑप्शन जो है वह आपके लिए सस्ता किया गया है इसलिए यह काफी पॉपिलर स्neekर है क्योंकि आपको 3,000 के अंदर में मिल रहा है नेक्स्ट अगर जूते की बात करें ओ माइग गॉड इस जूते के तो मैं पक्का चैनल पर लाने वाला हूं रिव्यू करने वाला हूं लिख कर रख लो जबना की कि हाल आई की तो आप देख भी लेना ना मैं इसका बॉल्ड मि लगता है लेकिन टेलीग्राम में हम अपने कवाल डीज शेयर करें पूरी टीम लगी भी है ताकि आपकी शॉपिंग हम बहतर बना सके बस आपसे चाहते हैं कि चैनल को सपोर्ड करिए क्योंकि हम आपके लिए बहुत मैनत करते हैं यहां पर इसकी पूरी बॉड़ी लेकिन जूते को स्किप करते हैं अभी के लिए नेक जूता हम देख रहे हैं वह जूता तो है महंगा लेकिन एक इनफॉर्मिशन के साथ आता है बहुत सारी लोग नाइकी के एरफोर्स वन को खरीदना अपना ड्रीम समझते हैं बहुत अच्छी बात है लेकिन यहां पर न मिलें के वाइट ही रहेंगे लेकिन कोई प्रीमियम लेदर है कोई नॉर्मल लेदर है यहां पर आपको एक बीसेंट मैटीरियल देखने को मिलता है बहुत प्रीमियम एक्टेशन मत रखना लेकिन हां राइस काफी ज्यादा तगडी है अब हम जम कर चुके हैं पूमा के ल था कि पूमा 65% तक का और यहां पर दे रही है इस पटिकुल अगर जूते की बात करें क्या खूसूरत है इस जूते को हमने और रिव्यू कर रखा है जूता बहुता बहुत जाता है लाइट बेट है स्नीकर होने के बाद भी क्योंकि इसकी पूरी अपरवाली मेश के काफी स्मार्टली डिजाइन किया गया है हाला कि सच बताऊ ना तो उतना जादा आपको प्रीमियम निस नहीं देगा लेकिन डफिनेटली कमफर्टेबल बहुत होने वाला है और क्रेजी बात यह है कि यह आपको महस्त तेरा सुनीनानवे में में मिल रहा है भाई मैं ना द और लोग्स को ना ओल मॉडल्स को रिमूव नहीं करते बलकि रिपिटिटली हर साल बेचते ही जाते है जो कि थोड़ा सा बोर करता है सेल के समय में वही सारे जूते अगें अगें दिखते रहते हर साल जो कि मुझे पसंद या था क्योंकि मैं आपको नहीं चीज़े दिखा मिलेगी मल्टीपल आपको प्यू के पैचे देखने हो जो पूमा का फॉम स्ट्रीप देख रहे हो वो रबर कोटिंग इस रूब बनाए गया एक समय का ना यह काती प्रीमियम स्मीका रहे है इसलिए इसके मार्पिए 6999 53% आप पे साथ यह आपको 3,290 रुक्रे में मिल जा है वो थोड़े से साथ आता है लेकिन भाई बहुत करा रही है क्योंकि यह ही पुमा RSX ग्रीज स्नीकर आरे से जितने भी स्नीकर होते बहुत जादा ज्यूते होते हैं यहां पर देखो इसके मार्पिए भाई 10,999 रुपए एक इसका मॉडल मेरे पास पड़ा है बस कलर का थ खरी सकते क्या नहीं खरी सकते प्यूकि इस गूर्ड़ें जांस आपको भी अगर खरीदना खरीदी आपके साथ शेर कर रहे हैं जो हमने अल्री एक्पिरियंस कर रहे हैं लेकिन खरदारी करते वक्त हमेसा याद रखे आपको और स्पेंड नहीं करना है अपने बजट के हि आपको पूमा का देख रहे हैं वो है पूमा सॉफ्ट राइड एंजो इवो गेमो रणिंग शू फाइपर खंदान का नाम लीग डाला यहां पर आपको स्टाइल के साथ कमफर्ट के साथ एक लॉंग लास्टिंग लाइफ भी देंगे सारे साइज यहां पर अवेलेबल है जूते के एक रिजाट बात करें पूरी इसके अपर बॉड़ी मेर्श की बनाई गई है ग्रेक अपर सोफ्ट राइड फोम का यूस किया गया है यह पूमा का एक पे टेंटेड फोम है कासी अची कॉलिटी का होता है बैक में आपको लास्टिक पूमा की ब्राइणिंग देखने उमल जाएंगे यह एक ऐसा जूता मुझे लगता है जहां लगाऊंगा तो यह 3149 का जूता मेरे को 2670 में मिल जाएगा और 15% और सारी चीजों में यह सारी चीज़े अपलाई होगी मैं हर्फ चीज को कवर ने कर पाऊंगा क्यूंकि सारी चीज़ें कवर करनी है नेक जूता हम पूमा का देख रहे हैं वह है पूमा एक्स रे टाइप आफ आपको मिलेंगे कुछ 19-20 हो जाए स्पीड में तो माफ करिएगा पाकी और और जूता काफी स्टाइलिस है मर्पी यह इसकी 6999 60% आफ के साथ यह मैंज आपको 2799 मिल जाएगा विच इस क्रेजी क्रेजी डील के लिए लोगों के लिए कला थोड़ सा साइड सा टाइप का हो सकता है लेकिन ट्रॉस्ट मी यह ऐसे ब्राइंड से ना जो कि कभी भी गलती नहीं करेंगे किसी चीज को बनाने में कुछ ना कुछ इसमें बात होगी और वो बात तब आपको बता चलेगी जब आप इसे खरीद कर अपने कारों में पहनों के तो नेक्ट जो आपको देखने को मिल जाएगी पूरा इधियर का फो मिलता है नीचे में आप और बैक में यह जो आप ग्रीन कलर का बड़ा सा ऐसा कांच जैसा पीज देख रहे हो ना यह बस एक रवर टाइप बाटीरियल है मुस्ली डिजाइन में यूज किया जाता है प्लेकिन हां इसम आपको लेनी चाहिए अगर आप रनी यह स्पोर्ट सू खोज रहे हो तो सारे साइसे अवेलेबल है मारकि इसकी पांच दानों सी नियांडर 55 वर से डॉक के साथ यह आपको 2699 में मिल जाएगा बात क्रेजी क्या है कि यह जूता भाई बहुत प्रीमियम जूता माना जाता ह है मैंने इसे बहुत पहले चेक आउट भी गिया था पूरी वाड़ी आपको मिल जाएगी तारों तरफ आपको बहुत सारी कोटिंग्स देखने हो मिलीगी पूमा का फोन स्रीप देखने हो मिल जाएगा की फो मिलता है और जूता बहुत बहुत खूबसूरत लगता है साथ पूमा की बाड़ी आपको इसमें सिंथेटिंग मिल जाए कि ब्लाक पूरे जूता है वाइट ऑप्सेंट मिल रहा है जो कि बहुत बड़ी बात है अगर आपको पूमा का एक बजट स्नीकर चाहिए ना जिसमें तगड़ी कॉलिटी हो और एक्स्पीरियंस आपको अच्छा है वुवेंड डिजाइन एलिंग रनिंग शू आइडों इसका नाम क्या है लेकिन इसके मार्पी चार हदार दोसुनीनाबे 65% आफ के साथ ही आपको फंदरा सोर रुपे में मिल रहा है इस जूते का हमने 2000 के आसपास में खरदा था रिव्यू भी किया है चैनल पर पूरी इसके आपको मेश के देखने को मिल जाएगी सिंथेल्टिक पैच के थूरे यहां पर आपको पूमा का स्ट्रिप देखने को मिलेगा और उसी से आपको तीन लूप्स निकलते भी देखेंगे जिसके थूरे यहां पर लेस सिस्टम को डिजाइन किया गया है नॉमस आपको देखने को मिलते हैं यहां पर आपको रबर का आउटर सोल देखने को मिल जाएगा तीन आपको एक्ट्राइस के लिए जाना चाहिए क्योंकि यह ज्यादा अप्रोशिंग लगता है इसमें भी अगर आप कोड यूस करोगे इंसाइडर से लिए तेन तो आपको यह तेरा सो अबलेबल है प्राइजिंग जाएगा और यूस करोगे तो और सस्ता मिल जाएगा पूरी बॉड़ी यहां पर आपको थोड़ी ब्लुइश्ट कलर टाइप की देखने हो मिलेगा और पूरा जो लेदर है वहां पर आपको एक्टम लाइट स्वेट का मैटेरियल मिलता है सा की अगें दो हजार के आस पास पर है विशेजी क्रेजी डी और नेक्स जों पूमा को जूता देख रहे हैं वो है वन एट एक्स पूमा यानि विराट कोली का ब्राइड प्लस पूमा का ब्राइड इक्वस्तु ग्रेट प्रोड़क्त यहां पर इसकी प्राइजिंग है चा हुआ तो फस होगे आप पूरी बॉड़ी इसकी आपको सिंथेटिक मेटीरियल की देखने हों मिलजा की साइड में आपको पूमा का फॉन स्रीप मिलता है जहां पर फोल का डॉट सैप की डिजाइनिंग मनाई है यह जूता बहुत जादा सुंदर नहीं लगता लेकिन काफ राइड जूता विसकी स्टोरी क्या है यह हमने इस सेल से पहले बहुत सारे पूमा के जूते और की एक वीडियो के लिए जहां पर यह जूता एमार पी पे बिकर रहा था क्योंकि इसके एमार पी है साथ जानों से नहीं लेकिन अब इसमें फुर्टी पर लग चुका है और प्रोवाइड हो और यह जो फो मैं वह अच्छे से दबें मीचे के तरव आपको हाड़र वसोल देखने हो मिल जागा यह फुल रिव्यू नहीं है तो मैंकी चीज़ करें यह अच्छे से लेकिन ज्याद रखना इन सारे जूतों में वन चांस का और अपनी टीम का पूरा ट यह पिछले साल से भी अभी यह सस्ता हो चुका है जूता हमने पिछले साल भी से सजेस्ट करना है उस प्राइस गिरने का वेट कर रहे थे और यह भाई से पहले ना धाई हजार रुपे गया नीचे गिरा है पूरी इसके आपको निक्टेड टाइस आपको गोंड कर देखने को मिल जाएगी इस जूता का चानल रीवी भी कर रहा है बहुत अच्छा जूता है सिंपल है अट्रक्टिव है स्पोटी लगता है और इसके लिए आप हस के जा सकते हो नेक्स जो हम एडिडास तर जूता देख रहे हैं वह है एडिडास जॉल्ट जॉल्ट इसके आपको एक्ट्रा कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे राइस इसकी पी सिमिलर होने वाली है सब्सक्राइब कर देखने हैं यहां पर इसकी पूरी अपर बड़ी मेश की बनाए गई गई है रवर की को मिल जाएगी वेफों मिल जाएगा बीच में पूरा रबर का सोल देखने हो मिल जागए इसे भी हमने और रिव्यू किया हुए चैनल पर हम बहुत सारी जूते जू मिलने वाली है मुझे नहीं लगता कि यह जूता बचेगा इसलिए हम चलते हैं नेक्स की तर्फ क्योंकि नेक्स जूमारा एडिटास का जूता है वह एक ग्लासी स्नीकर होने वाला आदिको इसका नाम भी है एडिडास 90s के समय की चीज़े अब बहुत ज्यादा चल रही है इसके आपको दो कलर और उप्शन सी देखने मिल जाएंगी देखने मिल जाएंगी जिसमें का अच छू जो अच्छा होता है नीचे में जिसका मिट्स हो लहना को रबर का बनाया गया है दो कलर आपको देखने को मिल जाएंगे नीचे आपको अच्छा ग्रूफ देखने को मिलेगा जूता ट्रस्ट मी थोड़ा सा डिफ्रेंट डिजाइन के साथ आता है इसमें क्लासी टॉच है लेकिन हाँ जूता कमपोटेबल भी उतना ही होगा नेक्ट जो हम अपना इडिडा अविलेबल तो है लेकिन फटावर्ट रॉग आउट हो रहे है पूरी इसके आपको मेश की देखने को मिल जाएगी यहां पर जो एक्ट्वल कैच है ना वह है इसके मिट सोल में क्योंकि यहां पर यूजवाय डिडार्स का रिस्पॉन सोल काफी जादा कमपोटेबल काफी यहां पर मेश की बनाई गई उपर में आपको प्रीमियम सिंथेटिक टैचेस देखने को मिल जाएंगे वाट इन ग्रीन का यूज़ का यूज़ का गया बैक मापको एक पुल्टाप मिलता है पुरा रबर आउटर सोल देखने को मिल जाएगा और गंदी चीज मुझे क्या लगती है इसके आउटर सोल में देखो इसे स्टिचे स्टैकी ने डीटेलिंग बनाई गही है हाला कि स्टिचिंग है नहीं अगर आपको अच्छा लगता है इसके लिए जा सकते हो क्योंकि प्राइस काफी अच्छी है दो हजार के आसपास की ने जोटा देख रहे हैं वह एक पूरी वीडियो बनाई जा सकती क्योंकि इनके mid-budget sneakers पे और shoes पे कफी तगडे deals मिल रहे हैं आपके लिंक भी लगा दूगा master link जिसके अंदर में वह सारे जूते होंगे अगर इस जूते की बात करें यहां पर आपको पूरा mesh का काम देखने को मिल जाएगा फ्रेंड मे आफिलिटली जा सकते हो क्योंकि यह 2000 के अंदर का जूता है जोता देख रहे हैं वह थोड़ा सा advance है काफी better price में आपको मिल रहा है I will personally recommend you कि आप इस जूते के लिए जाओ क्योंकि इसका नाम है adidas alpha edge plus running shoe MRPS की देखो है 6999 यानि 7000 और 65% off के साथ ही आपको 2449 में मिल जा रहा ह पूरी इसके अपर बाटी मेश के देखने को मिलेगा इसके मिलेगा इसके मिलेगा और इसलिए मैं जूते कर रहा हूं कि बाउन्स एक अच्छा premium mid sole माना जाता है इसमें आपको एंदल सपोर्ट काफी अच्छा देखने को मिलेगा नीचे हाट अपर गृब देखने को मिल अगर आपको पैर में सपोर्ट की थोटी कमी है इस जूते में जाओ आपको काफी अच्छा सपोर्ट मिलेगा इसका तो बोक्स काफी ज्यादा वाइड है इसका फुट्प्रिंट भी काफी चौड़ा है राइस भी काफी तगडी है भाई नेक जो जूता हम देख रहे हैं वह है एडिडास का एक ड्रू और्थो लाइट रूइंग सब्सक्राइब का नाम है काफी अच्छी कॉलिटी होती है यहां पर भी इसकी पूरी वाइडिमेश की मिल जाएगी मृटिपल पैजिस देखने को मिल जाएगी एवी फोम मिलता है टीप्यू के अलग अलग पैज ही बड़ा है इंकमपडेबल जूता है इस ग्रेट चॉइस नेक्ट जो जूता में डिटास का देख रहे हैं वो एक ओजी स्नीकर है और क्यों मिल रहा है यह है एडिडास औरीजनल्स का स्टांज में से एक है यहां पर इसकी प्राइजिंग हमेसा 8-10,000 होती मेरे पास पर जूता है जो मैंने नौजार में घरदा था यहां पर इसके मर्पी नौजा सिक्स्टी परजाएं आपको तीन हजार पांसो नियांद में में मिल जाएगा पूरी बॉड़ी इसका प्रीम लेडर की देखने को मिलेगी यह तोड़ा सा डिफरेंट मॉडल है रैक में आपको एक मिलता है जापर आपको स्टैन लिखाव मिल जाएगा एंड आइकॉनिक स्टैन समीत का फेस भी बनाए गया है विचिस ऑटोग्राफ अगर आपको एक्स्पीरियंस करना है किसी हिस्ट्री को तो और प्राइस वाई साढ़े तीन हजार रुपे आप हसो मैं रोता हूँ चलते हैं नेक्स की तरफ क्योंकि नेक्स एंदा लास्ट हमारा जूता है एडिडास ब्रेक नेट 2.2 एक टैनिस स्नीकर है लेकिन पाड़ा में जाए हम तो ऐसे कास्वली पैन लेंगे पूरी बोडी इसका आपको प्रीमियम सिंथेटिक लिदर की देखने को मिल जाएगी प्रेट ब्लू एडिडास की ब्रांडिंग लिए अपको मिल जाएगा और एक्ट्रा जोट दो नहीं मिलेगा लेकिन अच्छी बास क्या है कि इसे एडिडास इंडिया ही से इंडिया ही से ल कर रही है अगर आपको यह सारे जूते के लिंक चाहिए आपको डिस्रिप्शन में मिल जाएगे सारे प्रोड़क्स के लिंक आपको प्रोड़क्ट टाइगिंग में भी आपसे मिलने लग जाएगे क्योंकि यूट्यूब कापी अच्छे से सपोर्ट कर रहा है आपके शौटिंग ए अगर यह वीडियो अच्छी लगी है और हम बहुत सारी एसे वीडियो को कवर करने वाले टेलिग्राम में फालो करने मिलते नेक्स वीडिम अभी के लिए भाई जहिल पीश बूम